अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम यूनिट फाइव के पेज 58 से प्रेजेंट एंड पास्ट पार्टिसिपल का यूज़ पढ़ेंगे। पार्टिसिपल क्या है? पार्टिसिपल वो वर्ब फॉर्म है जिसे हम एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। वो वर्ब फॉर्म है जिसे हम एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, यानी वर्ब जो कि काम का करना या होना उसको कहते हैं, और एडजेक्टिव जो है वो हमें वो लफ्ज़ है जो नाउन के बारे में बताता है। तो ऐसा वर्ब जो कि एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल हो। पार्टिसिपल दो तरह के हैं, present participle, past participle. Present participle verb की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाने से बनते हैं, जबकि वर्ब की थर्ड फॉर्म पास्ट पार्टिसिपल कहलाती है। अब देखते हैं कि वर्ब फॉर्म जो है वो एज एडजेक्टिव किस तरह से इस्तेमाल होती है। पहले प्रेजेंट पार्टिसिपल को देखते हैं जो वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाने से बनते हैं। यहाँ पे एग्जांपल दी हुई है the laughing lady. अब यहाँ पर लेडी नाउन है और इसको डिस्क्राइब कर रहा है ये लफ्ज़ लॉफ और साथ में आईएनजी। तो लेडी किस किस्म की लेडी है? लॉफिंग लेडी। तो ये नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है लॉफिंग, तो ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है और ये एडजेक्टिव हो गया क्योंकि ये नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है। इसी तरह नीचे है द फॉलिंग टेम्परेचर. टेम्परेचर इसमें नाउन है और नाउन को कौन सा लफ्ज़ बयान कर रहा है? फॉलिंग, जो कि प्रेजेंट पार्टिसिपल है क्योंकि ये वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाने से बना है और यहाँ पर ये नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है टेम्परेचर को, इसलिए ये प्रेजेंट पार्टिसिपल हुआ एज एन एडजेक्टिव। तो फॉलिंग प्रेजेंट पार्टिसिपल एडजेक्टिव और टेम्परेचर नाउन है। यहाँ से एक एग्जांपल देखते हैं, the roaring lion frightened the child. अब यहाँ पर रोरिंग लॉयन, इसमें लॉयन नाउन है और इसको डिस्क्राइब कर रहा है वर्ड रोरिंग जो कि प्रेजेंट पार्टिसिपल है, और तो चूँकि ये लॉयन यानी नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है इसलिए ये एडजेक्टिव हुआ। तो रोरिंग लॉयन में रोरिंग एडजेक्टिव और लॉयन नाउन है। पास्ट पार्टिसिपल को देखते हैं जो कि वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। The tired dancer, इसमें भी वही जो है तरीका होगा। टायर्ड डांसर, डांसर इसमें नाउन है और किस किस्म का डांसर है? टायर्ड। तो ये टायर्ड जो है वो पास्ट पार्टिसिपल है जो कि नाउन को डिस्क्राइब कर रही है, तो ये एज एडजेक्टिव यहाँ पे यूज़ हुई।
The injured player, player यहाँ पे नाउन है और इसको डिस्क्राइब कर रहा है वर्ड इंजर्ड जो कि पास्ट पार्टिसिपल है। तो ये चूँकि नाउन को इसने डिस्क्राइब किया तो इसको हम कहेंगे कि ये यहाँ पर एज एडजेक्टिव यूज़ हुआ है। यहाँ से देखते हैं <clears throat> the police caught the escaped prisoner. Escaped prisoner, prisoner noun है, किस किस्म का प्रिजनर? एस्केप्ड, भागा हुआ, पास्ट पार्टिसिपल है और यहाँ पे नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है, इसलिए ये एडजेक्टिव के तौर पर यूज़ हुआ है। तो ये आपने इसको अच्छी तरह से समझ लेना है और इसके नीचे जो एफ़ पार्ट दिया हुआ है उसको ख़ुद करना है। इसके अलावा जी पार्ट है उसको भी करना है आपने। मैं भी आपको सेंड करूँगी, आपने उससे टैली कर लेना है और इसको अच्छी तरह से समझना है।